हालो फ्रेंट्स मैं विटेज और आप देख रहे हैं विटेज फर्वक एंट टैग समस्वर फ्रेंट्स अगर आपके पास कोई सब्सक्राइब करना हो चुकि आपका फोन के अंदर कोई शॉप्या यूश्य होता है तो उसके लिए फ्लेस फाइल की ज़र्वत पढ़ती है जिसको की स्टॉप रोम भी बोलते है तो उसको आप कैसे डाउनलोड करेंगे तो सबसे पहले आपको करना क्या है आपको जाना है पर वहाँ पर लिखना है फाइल आप इसके बाद इसको सर्च करेंगे यहां पर आपको मिलेगा फाइल डाट कॉम फाइल डाटाबेस अव श्टॉक्रोम आपको इसपे क्लिक करना है क्योंकि यह सबसे ट्रस्टेड वेबसाइड है जो कि आपको फाइल प्रोवाइड करती है तो चलिक करते हैं जैसे मों इसको कर करेंगे यहाइस को क्लिक करना होगा करने के के बाद देखे आपको मैं आपको दिखा दूं यहां पर आपको करना क्या है जिस आपका सौफ्टिय आपको पर क्लिक करना जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं पर आपका गए नाइनटी का पोल्डर खुले गा आप जो लिखा ओगए जो आन इस पेज you will find the official link to download Xiaomi Mi 9T stock firmware ROM flash file. On your computer, firmware comes in a zip package which contains flash file, flash tools, USB driver and how to flash manual. उसके बाब स्क्रॉल करते हैं यहाँ पर लिक मिल जाएगा आपको Xiaomi Mi 9T stock firmware flash file. The flash file will help to upgrade, downgrade or reinstall the stock firmware on your mobile device. The flash file ROM also helps you to repair the mobile device if it is facing any software issues, Bluetooth issues, AMI issues or dead issues. File name Xiaomi Mi 9T version 10, अब देख सकते हैं एक ग्लोबल लेबल की file है, file name है XFT.zip, file size आपको 3GB कहा है, flash tools के साथ आपको मिल रहा है Xiaomi flash tools, Xiaomi flash tools के ही आपका आपको software flash करेगा, how to flash इसके लिए आपको guideline दी गई है, follow tutorial आप यहां से follow करके देख सकते हैं. यहां पर आपको green card करके लिखा हुए get link आपको इस पर प्लिक करना है, अभी चलिए मैं 90 stop firmware package on the computer, पहले आप अपने computer पर इसको firmware file को लेगे जाए जो कि zip package में है, उसको right click करके extract करिए तो उसको package के अंदर आपको मिलेगा, firmware file मिल जाएगा, flash tools मिल जाएगा, driver मिल जाएगा, और how to flash की guide मिल जाएगी. Install the provided usb driver on the computer and if in case usb driver is already installed then skip this step. Follow the how to flash, manual to flash और install the firmware on your Xiaomi Mi 90 device. अगर आप phone को flash करने जाते हैं तो सबसे बड़ी सावधानिया आपको यह बतने हैं कि अपने phone का backup ले लीजे, क्योंकि सारा data आपका delete हो जाएगा, if you are going to flash और install the above firmware on the Xiaomi Mi 90 device, then take a backup of everything because your data will be deleted or removed post flashing or installing the firmware. तो दोस्तों देखें चलिया हम करते हैं link पर, हम link पर क्या करते हैं यहां पर click करते हैं, जैसे ही click करते हैं यह आपको लेके जाएगा सीदे की सीदे आपको file download पर, वहां पर आपको लेके जाएगा यह Google Drive पर, Google Drive से आप इस तरह से दिखेगा, यह actually आप phone से कर रहे हैं इसलिए ऐसा दिख रहे है, मगर आप PC से अगर करते हैं तो वहां पर लिखेगा Google Drive वहां से आप download करते हैं, download करने के बाद आप उसको PC में लेके right click करके extract करके उसको tools में use कर सकते हैं, और अगर guide चाहिए होगी तो आप मुझे message कर सकते हैं मैं आपको बता दूँगा, तो देखें इस्तर से download होगा तो इसलिक फाइल है तो टाइम लगता है दोस्तो तो दोस्तो अगर इवे वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल अवितेज फर्मा का इंट्राइक स्लूशन को लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करिए तो धन्यबाद दो तो देखें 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 आपको अच्छी स्लूशन